अस्सलाम वालेकुम, this is Sumaira Tahir. I am a corporate trainer, OD consultant and a motivational speaker. उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज जो मैं डिस्कस करना चाह रही हूँ इस वीडियो में वो है what is fraud in insurance. Insurance में फ्रॉड क्या होता है। कई लोग तो सिर्फ समझते हैं कि insurance का word in itself is a fraud, but I don't agree with that. Insurance in itself is not a fraud. मगर हमने देखना ये कि insurance में फ्रॉड क्या होता है और किस तरह से होता है और हमने किस तरह से इसको अवॉइड कर सकते हैं। पहली तो चीज़ आती है mis-Selling. Mis-Selling का मतलब है कि आपकी नीड को सही तरह से आइडेंटिफाई नहीं किया सेल्स पर्सन ने, उसने आपकी नीड को समझा नहीं, या उसने जानबूझ के, इन अदर वर्ड्स जानबूझ के आपको ऐसा प्रोडक्ट दे दिया जो आपको आपके लाइफस्टाइल को सूट नहीं करता था। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप एक ख़ातून गई किसी insurance कंपनी में गई या किसी भी सेल्स एजेंट से मिली और उन्होंने कहा जी मुझे इन्वेस्टमेंट करनी है जिसमें से मुझे रनिंग इनकम मिले, मेरे पास दस लाख रुपया है जो मेरी आ, मियाँ की डेथ पे मुझे मिला है या जिस तरह से भी है, मेरे पास दस लाख रुपया, मैं चाह रही हूँ कि वो मैं कहीं इन्वेस्ट कर दूँ और मुझे मंथली इनकम मिलती रहे। सेल्स एजेंट ने क्या किया कि वो दस लाख का दस लाख का एक प्रीमियम बना दिया, एनुअल प्रीमियम। उसने कहा जी हाँ ये पैसे मैं आपके लगा देता हूँ और आपको जो है ना मंथली पैसे आने शुरू हो जाएंगे, बस आपने थोड़ा सा वेट करना है और उसके बाद आपने देखना पाँच छः महीने के बाद कि आपको मंथली पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे। बाज़ जगहों पे तो इतना बोलते भी नहीं है कि हाँ बस कह देते हैं ठीक है आपको मिल जाएंगे, आप ये पूरा दस लाख लगा दें प्रीमियम। अब हो क्या रहा है बेसिकली, ये फ्रॉड हो रहा है, ये जुल्म है कि किसी के दस लाख किसी की मेहनत की या ज़िंदगी की जमा पूंजी आप उसको एक ही प्रीमियम में लगा रहे हैं। अगले साल उस बंदे को नहीं पता कि उसके पास पैसे भी नहीं होंगे देने के लिए और जो उसका पैसा है वो उसको वापस भी नहीं मिल सकता। तो this is fraud और you can say in other words is a mis selling. खुदा के वास्ते दो तीन लोगों से मशवरा कर लें। हमें तो मतलब मेरे पेरेंट्स, मेरी मदर खुसूसन मुझे कहा करती थी, कोई भी चीज़ लेने जाती थी कंपैरिजन शॉपिंग। तो यहाँ पे भी कंपैरिजन बहुत ज़रूरी है, या अपने कोई अच्छे दोस्त हों, रिश्तेदार हों, उनसे इस तरह का काम करने से पहले मशवरा कर लें। अब ये mis-Selling है कि उसके दस लाख उसने लगवा दिए प्रीमियम पे, उस बंदे को या बंदी को नहीं पता कि अगले साल उसके साथ होने क्या वाला है। अगले साल उसके साथ ये होने वाला है कि ना उसको उसका पैसा वापस मिल सकता है, और ना ही वो उसको कैरी ऑन कर सकते हैं और उसको रनिंग इनकम क्या मिलनी थी। तो ये बहुत बड़ा जुल्म है खुदा के वास्ते। My request to all the sales agent agents, सब लोग ऐसे नहीं हैं मगर कुछ लोग ऐसे करते हैं। प्लीज़ इस तरह से लोगों के साथ मत करें, लोगों की ज़िंदगियों के साथ मत खेलें। एक तो ये है Mis-Selling. दूसरी Mis-Selling क्या हो सकती है किसी के साथ कि आप उसको सही गाइड नहीं कर रहे हैं। अगर उसकी कैपेसिटी पच्चीस हज़ार की है तो आप उसे एक लाख का प्रीमियम मत बेचें, आप पच्चीस हज़ार पे ही रहने दें उसको। Mis-Selling है, बिल्कुल Mis-Selling है कि अगर कोई अफोर्ड एक लाख रुपया नहीं कर सकता और आप उसको फोर्स कर रहे हैं कि एक लाख प्रीमियम दो, अगले साल ना मैं तुम्हारे प्रीमियम रिड्यूस करवा दूंगा, और अगले साल किसी को नहीं पता कि वो बंदा होगा कि नहीं और अगला बंदा आपकी बात सुनेगा या नहीं सुनेगा। एक ये चीज़ हो गई। So this comes under mis-selling. उसके अलावा Mis-Selling क्या हो सकती है कि आप मिसकंडक्ट में भी आ सकता है, मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट्स भी आ सकता है। उसमें चाहे लाइफ इंश्योर्ड हो, सेल्स एजेंट हो। फॉर एग्जांपल सेल्स एजेंट को पता है कि जो customer है वो रेगुलर स्मोकर है या चेन स्मोकर है या ड्रिंक करता है और वो फैक्ट्स को हाइड करता है, तो वो बेसिकली उसका life insured का या पॉलिसी होल्डर का वो भला नहीं कर रहा, वो उसका नुकसान कर रहा है, क्योंकि उस वक्त तो वो पॉलिसी अप्रूव हो जाएगी मगर in case of his death या क्लेम कंपनी कुछ भी कह सकती है कि जी हमें तो ये बताया नहीं गया था और इसकी डेथ इस वजह से हुआ है। वह अगर हमें पता होता कि ये इसका लाइफस्टाइल ये है, ये इतने सिगरेट्स पी रहा है, ड्रिंक कर रहा है, इसका लाइफस्टाइल इस किस्म का है, तो हो सकता है कि हम उसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज कर देते या लोडिंग लगा देते। तो ये this also comes under mis-selling. अगर customer झूठ बोल रहा है तब भी, अगर सेल्स एजेंट की गफलत से हो रहा है तब भी, please don't do this with anyone, this is not good. आप किसी के लिए इसमें अच्छा नहीं कर रहे, इसमें लोगों के बददुआएं या आहें लेने का कोई फ़ायदा नहीं। Life insurance अच्छी चीज़ है, इसको लोगों को समझा के बेचें, जितनी किसी को ज़रूरत है उतनी बेचें तो वो उसके लिए अच्छा है। अगर आप फोर्सफुली या ज़्यादा हद से बेचेंगे, उसको एनहांस करके देंगे कि नहीं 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 तुम इतनी लो, ये करो वो करो, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इस चीज़ को हमें समझने की ज़रूरत है। रख दिए जाते हैं और हम लोग भी देखते नहीं हैं कि हम किधर साइन कर रहे हैं, इधर भी साइन कर दिए उधर भी कर दिए। तो इन चीज़ों का प्लीज़ ख्याल रखें, बी केयरफुल।
आप लोग अपना ख्याल खुद रख सकते हैं, कोई और आपका ख्याल नहीं रखेगा। और मेरी जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो मैं बैंक इंश्योरेंस पे बनाऊंगी, उसमें मैं आपको दो तीन उसकी जो हैं पार्ट्स होंगे। तो पहली जो मेरा इरादा है वो बनाने का है कि कस्टमर्स के लिए कौन से बेनिफिट्स हैं और कौन सी ड्रॉबैक्स हैं बैंक इंश्योरेंस की। तो you guys should look forward to that video. Thank you so much for watching my video, for listening to me. और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दुआओं में याद रखें। आप लोगों की दुआओं की मुझे बहुत ज़रूरत है, बल्कि सब लोगों के लिए दुआ करें, दुआ सबके लिए करनी चाहिए। और थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। Till my next video, bye bye.